हेलो एन वेलकम दोस्तों स्वागा थैं आपका मेरी यूटूब चैनल लिजिटल सीसी गुरू में आज की हम इस वीडियो में एक अवेरनेस कैम के बारे में बात करेंगे जो डिपार्टमेंट आफ एनिमल हजबेंटरी के द्वारा किया जा रहा है जिसकाสन्चालंज वो सीएशी करेगी तो यह आल वर इंडिया में जितने भी एस्पेरिशनल डिस्टिक्स है जो एक स्पेशल डिस्टिक्स होते हैं तो सिर्फ उन्हीं डिस्टिक्स में किया जा रहा है और ऐसे टोटल दो कैम करने हैं एक 22 फरवरी 2023 को और जो दूसरा है वो 24 फरवरी 2023 को तो पहला 22 फरवरी को होगा फिर एक दिन का गैप है उसके बाद 24 तारीकों फिर से ये कैम करना है इसमें आपको 50 किसानों को बुलाना है बुलाकर ऐसा एरिया जहां पर आप लोगों को बठा सके जैसे ग्राम पंचायद भवन हो गया, स्कूल हो गया अगर आपके सेंटर के सामने स्पेस है तो वहां आप कर सकते हैं आपके यहां सेंटर के अंदर स्पेस है वहां आप कर सकते हैं अगर आप ग्राम पंचयत भी यह ली हैं तो आप अपने ग्राम पंचयत भावन में करवा सकते हैं अगर आपके पास प्रोजेक्टर है तो आप प्रोजेक्टर में उसको शो कर सकते हैं अगर आपके पास projector नहीं भी है तो भी आप अपने laptop में इसको show कर सकते हैं लोगों को बुलाना सबसे ज्यादा important है और सिर्फ इसमें बुलाने का ही आपको पैसा समझ लिजे मिल रहा है तो ये session आप जरूर करें ये सुभा 9 बजे शुरू हो जाएगा तो आप लोगों को फोटोज खीचने है अलग अलग एंगल से 5-6 फोटोज लेनी है जिसमें लोग भी clear आ जाए और आप फोटोज में ये भी show होना चाहिए कि आप वो वीडियो को show कर रहे हैं एक मिनट का लगभग आप एक video create कर लीजिए और आपको एक link मिलेगा उस link में photo, attendance और वीडियो को upload करना होगा तो इसमें आपको करना क्या है मैं आपको step by step छोटा सा एक process बता देता हूं तो इसमें कोई भी id map आपको करवाने की जर्वत नहीं है अगर आप अपने aspirational districts के VLE हैं तो आपको जो banner अभी screen पर show हो रहा होगा इस banner को 4-3 पर print करना है और आपको ये banner जहां आप य एक attendance sheet का attendance का format दे दूँगा मैं इसी video की description पर ये आपको banner भी show मैं attach कर दूँगा इसको आप download कर सकते हैं वो जो attendance sheet होगा उस attendance sheet को fill करके आपको logo का sign लेना है वो भी आपको scan करके upload करना होगा साथी साथ कुछ photos लेनी है अलग-अलग angles से जिसमें maximum जो लोग आया है वो लोग आपको video देखते हुए capture होना चाहिए उसके बाद आपको ये सब चीजों को आपको एक link में जाएगा उस link में आपको detail और data को add कर देना है as it is ही 24 तारी को भी same session होगा उस session में भी आपको same process करना होगा ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपको 50 लोगों को ही बुलाना है अगर 45 भी है 40 भी है तो भी वो consider किया जाएगा ऐसा ना हो कि आगर आप 50 लोग नहीं आपा रहे हैं तो आप उस session को cancel कर दें आप इसकी कम से कम करने की कोशिस जरूर करें और ऐसे session CAC के दवारा हमेशा आते ही तो आप इस session में या इस टाइप के जो awareness session है इसमें participant जरूर करें ताकि लोग आपको जान सके और लोगों का जो भरोसा है वो आप पर बना रहे या बढ़े ताकि जो भी government की schemes आएगी आपके बोलने पर वो आपके पास बिल्कुल आ जाए अभी कई जगों पर ऐसा होता है क VLE को लोग या सरपंच या गाओं के लोग जानते नहीं है जिसकी वाज़ा से government की scheme भी आती है तो उस scheme को उसको करने में वहाँ VLE को दिक्कत होता है तो आप अपना ये भरोसा बना के रखे ताकि लोग जो है वो आपको आपके बोलने पर लोग आए आपके पास और आपके वीडियो से इस awareness session से लेटेट कोई भी issue होगा कुछ भी रहेगा तो आप वीडियो के वीडियो पे comment जरूर करें और comment करके आप पूछे मैं कोशिश करूँगा कि आपको मैं reply कर सबूँ तो आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं next video thank you so much